एक छोटा सा चुहा था और एक रीसी के आश्रम में रहता था ज्यादा परिसान किसी को नहीं करता था तो रीसी महरसी का उसके साथ बड़ा अच्छा लगाओ हो गया था चुहे का रीसी महरसी कहीं भी जाते थे आते थे तो कुछ ने कुछ उसको खाने पिने को दे देते थे एक बार मरसी ने देखा कि एक बिल्ली उस चुहे के पीछे-पीछे दोड रहे है जो बिल्ली पीछा-पीछा लगा हुआ है तो मरसी ने सोचा बेचारा चुहा परिसान है उन्होंने उस चुहे को कुटा बना दिया क्या बना दिया? अब जैसे कुटा बना प्लट के देखा बिल्ली के तरफ तो बिल्ली भागी वहां से पड़ा प्यारा कुटा एदम वाफदार दिन रात दो मिलाते रहता था बैठे रहता था खाना जो महर्शी देते थे वो खाते रहता था एक पर एक सेर आ गया क्या आया? सेर आया और वो पिछा करना शुरू किया कुटे का महर्शी ने सोचा कि यार बेचारा कुटा देखो परिसान है उन्होंने तुरंथ मंत्र फुका और उसको भी और ताकतवर सेर बना दिया, सवा सेर बना दिया अब जैसे उचला उदर से सेर बना प्लट के जब धार मारा जंगल का सेर था बिल्कुल थरा गया लेकिन बड़ा वफदार सेर प्लट क्योंकि बना तो था चुहे से सेर बड़ा वफदार सेर था ये जब भी कोई बात रिसी जी बोलते वो करता, सिकार नहीं करता था, जो कुछ मिल जाता खा लेता था बड़ा वफदार सेर तो अगल बहल के जो आस्रम के लोग थे, उसको हमें सब पुछकारने लगें, कुछते जैसा और कहीं जाता था लोग कहानी बनाते, देखके हस देते, कि ये देखो ये चुहा था महरसी की किरपा से सेर बन गया है कई लोग ऐसे बोलते कि देखो बेचारा, कुट्ता था सेर दवड़ाया तो महरसी इसको सेर बना दिया तो उसने सोचा कि भाई, जब तक महरसी जिन्दा रहेगा, तब तक लोग ऐसे इसी अफ़वाह तो उनाते रहेंगे और कभी भी अगर उनका मूड बदला, तो मुझे फिर से चेंज कर सकता है तो उसको लगा कि यार, बढ़ाई हमारी तो होई नहीं रहे कि मैं सेर हूँ मैं इतना खतरनाक हूँ, बढ़ाई किस की हो रही है, महरसी की हो रही है बार बार बाई हर समय कोई भी बोलता है बोलता है यार देखो महरसी ने बिचारे को सेर बना दिया, मतलब सेर को भी बिचारा बोला जाए उसने बोला इस जड़ को ही खतम करना पड़ेगा महरसी का काम कर दो खलास जब महरसी को मार देंगे तो वो दबह पाउं महरसी बैठ हुए थे उसकी तरब देखा और जैसी नजदी के जपटा मारा तो भाई बाप तो बाप होता है महरसी आ रहे थे वैसी उसकी नियत पता चल गई उन्होंने दो बार मंतर घुमाया और फिर से उचला तो सेर बनके टप से गिरता है चुहा बनके चुचु करना शुरू कर दिया है समझ में आ रहा है तो कम से कम जिस इंसान ने हमें उपर ले जाने में हमें आगे बढ़ाने में हमारी एक परसेंट भी मदद करी है कुछ भी हो जाए उस इंसान का उपकार कभी नहीं भूलना चाहिए चाहिए वो एक परसेंट ही क्यों नहीं कई लोग कृतग न बन जाते हैं जब बिजनेस डेवलप हो रहा होता है कौन किस तरीके से आपको सपोर्ट किया है यह साइद आपको दिखाई दे सकता है या सकसेस की उमांद में आप ये बात भूल भी जाते हैं कि किसने मेरी क्या हेल्प की थी और कई लोग अपने अप्लाइनों की बुराई करने लगते हैं कई लोग जो सीनियर उनको आगे बढ़ाया था उसके बारे मैं ऐसा बोलने लगते हैं कि सर आपने मेरे लिए किया ही क्या है मैं सब कुछ हूँ अरे सोच के देखो जब तु इस इंडस्ट्री में नहीं आया था तो वही अप्लाइन था जो आपके घर गया था और आपको विश्वास दिलाया था कि दोस्त तू भी लाखो रुपे कमा सकता है आप 20,000 रुपे की इंकम ले रहे होते हैं या कोई 15,000, कोई 30,000, कोई 40,000 कोई फोज से रिटायर होके कहीं पे बैठा हुआ था ऐसे समय पे एक अप्लाइन ही तो था जिसने आपको भरोसा और विश्वास दिलाया था कि दोस्त तेरी जिंदगी बदल सकती है तेरी लाइफ में बदलाव आ सकता है तू भी अपने बीबी बच्चों के सपनों को पूरा कर सकता है और हमने उस समय उसकी नई सुनी थी हम नेगेटिव थे तब कहां गया थी आपकी बड़ापन कहां गई थी हमारी बड़ापन उस समय हम कहां थे जब बोला डीडी का पैसा दे दे और हम भाना बना रहे थे लेकिन वो बिचारा फिर भी आपके पीछे लगा रहा तब तक जब तक आपने पैसे नहीं दे दिया तब आपकी कैविलियत कहा थी आपको प्लान देने नहीं आता था उस बंदे ने आपको प्लान देना सिखाया खुद बाइक पे बैठता है आगे सामने से गाड़ी चलाता है आपको पीछे बैठता है एक एक प्लान आपके साथ देने जाता है आपका पहला चेक रिलीज कराता है ब्रॉंज डिरेक्टर का तब आप कहा थे तब हमारी काविलियत कहा थी और दीरे-दीरे करके जब हम बिजनस सीखना सुरू कर देते हैं दीरे-दीरे करके जब हमारा बिजनस डेवलफ होना सुरू करता है हम लाख और रुपे कमाना सुरू कर देते हैं तब हमारी इगोई आती है और तब हमें समझ माता है कि मेरे अप्लाई ने मेरे लिए कुछ नहीं किया उससे पहले कहां थे स्वाई में आ रहा है दोस्तों आप में से बहुत सारे से लोग हैं जो सायद जिन्दगी में कभी इस एसास को भूल जाते होंगे और कई गलतियां कर जाते हैं यही सबसे बड़ी गलती है हमारी इस एसास को कभी मत भूलना को कि मैं आपको फिर बता रहा हूँ टेडा है पर मेरा है चाहे कैसा भी हो जिस इंसान ने आपको बनाया है न वो इंसान जिन्दगी में कभी आपका विध्वांस नहीं कर सकता बाकि दूसरे सब आपका फैदा उठाएंगे लेकिन जिसने आपको बनाया है जिसने आपको तियार किया है जिसने आपके साथ ग्राउन में काम किया है जो आपके साथ भाग रहा है जो आपके लिए दिन रात खर्चा करता है अगर आपका दुनिया में कोई भला कर सकता है वो ही इनसान कर सकता है और वो जस्ट आपका अपलाइन होता है लड़ाई जगड़ा तो सब होते रहता है बुरी बात लगनी किसी की बात को काटना ये सारी चीजे तो हमेशा चलती रहती है मेरे दोस्त इसमें कोई प्रॉलम नहीं है ये तो चलते रहता है लेकिन जिन्दगी में कभी भी उस इंसान के लिए परती अहसान फरामुसमत बन जाना जिसने आपको डेवलप करने में रत्ती भर का रोल दिया है आप इस बिजनेस में काम करो या मत करो आप SLEPS में रहो या मत रहो लेकिन जिन्दगी भर जहां भी जाओ उस इंसान का नाम जरूर याद रखते रहना जिसने आपकी डेवलप्मेंट में आपको आगे बढ़ाने में रोल अदा किया है हमेशा ग्रोथ करते रहोगे ये एक सक्सेस्फुल इंसान की निसानी है इसी से आपके अंदर अध्यात्मिक भावना आती है मैं हमेशा बोलता हूँ नेटो मार्केटिंग इंडस्ट्री में लीडर बनने से पहले एचीवर बनने से पहले एक अच्छा इंसान बनी है क्योंकि लोग लीडरों के साथ नहीं अच्छे इंसान के साथ जल्दी जुड़ना पसंद करते हैं लोग पैसे के साथ कनेक्ट नहीं होते, लोग इंसान के साथ कनेक्ट होते, याद कीजिए, जब आपके पास कुछ नहीं था, आपकी टेस्टीमनी जीरो थी, उस समय भी आप किसी बंदे को प्लान देने गए थे, लोगों ने उस समय भी आपका साथ दिया था, उस समय क्या थ आपकी अच्छी बात है, इंसानियत ही तो थी, जिस पे भरोसा किया था किसी ने, आज पैसा आया गया, आज ओडी आ गया, आज मर्सेडीज आ गया, आज ब्यम डबलू आ गया, लाख रुपए महिने की इनकम है, आज की बात छोड़ो, इसलिए मैं उन लोगों से करता हूं, जो लोग सुरुवाती दोर में मेरा साथ दिये थे, क्योंकि वो लोग मेरी सफलता को देखके नहीं, मुझे देखके आये थे, जो लोग आपके पैसे देखके पीछाएंगे, जब पैसे नहीं रहेंगे, छोड़के भाग सकते हैं, लेकिन जो लोग आपसे दिल से कनेक्टेड होंगे, वो लोग जिन्दगी में कभी आपको छोड़के नहीं जाने वाले हैं.